अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे MANAGER'S handbook किताब के chapter number five being a person of influence के टॉपिक पे। Being a person of influence का मतलब क्या है? आम ज़िंदगी में नहीं, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बीइंग MANAGER अगर आप लीडरशिप रोल में काम कर रहे हैं तो उस रोल के अंदर रहते हुए अ person of influence कैसे बन सकते हैं आप? मिसाल के तौर पे मैं आपसे आपको जस्ट आपका माइंड ओपन अप करने के लिए दो तीन सवाल पूछता हूँ। क्या आपका बॉस आपकी रिकमेंडेशंस को सीरियसली लेता है? क्या कोलीग्स आपके पास आते हैं आपसे मशवरा करने के लिए और दे फील वेरी कंफर्टेबल जब आप उनको कोई मशवरा देते हैं? क्या आपके पीयर्स या आपके सबॉर्डिनेट्स या आपके साथ काम करने वाले ऑर्गेनाइजेशन के लोग आपको ट्रस्टवर्दी, रिलायबल और एक प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट शख्स के तौर पे कंसिडर करते हैं? अगर ऐसा नहीं है तो इसका मतलब कि आपको काम करना पड़ेगा if you want to become a person of influence. कैसे? Building the trust and credibility का चैप्टर हम पहले ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आप जाएंगे सेकंड चैप्टर के अंदर हम इस पे बात कर चुके हैं, इसकी वीडियो ऑलरेडी मौजूद है, उसको आप देखें, उसमें इस पे बात करेंगे पोजिशनल वर्सेस पर्सनल पावर। एक तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि आप MANAGER हैं और बीइंग MANAGER आपके पास एक पावर आ गई, but that is not enough. आपको बाज़ औक़ात अपनी टीम से more than what is what is given in their job description काम लेना होता है। इसके लिए पावर ही सिर्फ काम नहीं आती, पर्सनल इन्फ्लुएंस भी चाहिए होता है। सो, आपको पर्सनल इन्फ्लुएंस को इम्प्रूव करना है रादर पोजिशनल इन्फ्लुएंस। वो कैसे करेंगे आप? सबसे important, be a team player. अगर आप अपनी टीम को काम डेलीगेट करने की बजाय डंप करते हैं तो आप टीम प्लेयर नहीं हैं, आप नहीं बन सकते। एज ए MANAGER तो ठीक है, लेकिन एज ए टीम प्लेयर ज़रूरी है कि जब भी आप अपनी टीम को कोई काम दें तो उनको ये फील होना चाहिए कि आप उनके साथ मौजूद हैं, इन्वॉल्व हैं और आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, ना कि आप अपनी ज़िम्मेदारी उन पर डाल के और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उन पर डाल के, अकाउंटेबिलिटी भी उन पर डाल के उनको ऑकवर्ड पोजीशन में डाल रहे हैं, बल्कि आप उनके साथ मिल के वो काम कर रहे हैं जो अकेले आप दोनों नहीं कर सकते, और together you will definitely have better results. So इसके बाद है help other people to succeed. अगर आपने अपनी टीम को काम दिया है, कोई प्रोजेक्ट दिया है और आप उनको कामयाब होने में हेल्प नहीं कर रहे, तो इसका मतलब है you are not a team player. Respect others बहुत इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ों के साथ साथ। अगर आप अपनी टीम की रिस्पेक्ट नहीं करते, उनके काम की रिस्पेक्ट नहीं करते, उनके टाइम की रिस्पेक्ट नहीं करते, उनकी डेडिकेशन की रिस्पेक्ट नहीं करते, तो आपकी टीम का आपके ऊपर कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा। डेमॉन्स्ट्रेट इंटेग्रिटी, टीम को ये पता होना चाहिए कि उनका बॉस इंटेग्रिटी में सबसे ऊपर है।
MANAGER, not boss, MANAGER या LEADER या टीम लीड। मैनेजिंग अप, आपने क्या करना है, नॉट ओनली अपनी टीम को मैनेज करना है, बल्कि आपने you need to put yourself in your boss shoes. Discuss expectations, अपनी टीम से और अपने बॉस से पूछें कि आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस है, उनको सिस्टमेटिकली पूरा करने की कोशिश करें। Adapt yourself to your boss work style, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप और आपका बॉस सेम पेज पे हैं, अगर आप अपने बॉस की फ्रिक्वेंसी को समझते हैं, तो आप और आपका बॉस वो काम जल्दी ख़त्म कर लेंगे जिसको अगर आप सेम पेज पे नहीं हैं तो टाइम ज़्यादा लगेगा। पार्टनरिंग विद योर पीयर्स, अपने सबॉर्डिनेट्स, कोलीग्स, टीम मेंबर्स सब के साथ आपको पार्टनरशिप रिलेशनशिप डेवलप करना है। Foster a network inside your organization. हाँ, आपकी अपनी कंपनी के अंदर कितने, फॉर एग्जांपल आप सेल्स में, अब सेल्स में क्या होता है कि अगर आपने एक सेल्स का ऑर्डर ले लिया है और प्रोडक्शन टीम ने अभी तक प्रोडक्ट रेडी नहीं की, तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? आपका टारगेट पूरा नहीं होगा। तो आपके ताल्लुकात अगर प्रोडक्शन टीम के साथ और आपके ताल्लुकात अगर सेल्स के अलावा दूसरे डिपार्टमेंट्स के साथ including payment, accounting and finance के साथ अच्छे नहीं होंगे, एचआर के साथ अच्छे नहीं होंगे, आपको नए लोग चाहिए, आपकी टीम के अंदर हायरिंग की ज़रूरत है और आप एचआर के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं, तो क्या होगा, आपकी टीम और आपका काम सफ़र करेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है कि you need to foster a network inside your organization. तमाम डिपार्टमेंट्स में आपके अच्छे रिलेशनशिप नेटवर्क होना चाहिए। Make your enemies your allies. कभी भी कंपनी में काम करते हुए अपने दुश्मन क्रिएट ना करें। कोशिश करें कि जिनकी आपके साथ कंफ्लिक्ट है, जिनकी आपके साथ किसी भी बात पे नहीं बनती, आप उनके साथ भी just because of your organization's overall objective को अचीव करने के लिए रिलेशनशिप अच्छे बनाएं। अच्छा, इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको person of influence बनने के लिए, promoting your ideas to others. अगर आप समझते हैं कि आपके आइडियाज़ आपके, आपकी टीम के, आपके दूसरे डिपार्टमेंट्स या आपकी कंपनी के काम आ सकते हैं, तो उनको प्रमोट करें, लोगों को कोशिश करें कन्विंस करने की। विनिंग हार्ट्स विनिंग माइंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सबसे, हाँ, influence is a combination of two kinds of powers. Number one, positional, having to do with your title, and personal, having to do with your social capital. Social capital बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने लोग हैं फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे जो आपको आपकी डोमेन के अंदर credible, reliable, a person of integrity rate करते हैं। आपका सोशल नेटवर्क में आप अपनी अगर सोशल कैपिटल की बात करें तो उसको असेस करें, कोशिश करें इसको भी इम्प्रूव करें। सो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है if you want to become a person of influence in your company. Next video में हम आपके साथ बात करेंगे कम्युनिकेशन के टॉपिक पे, communicating effectively. So till then, take care, enjoy your Ramadan. Thank you so much. God bless you. खुदा हाफिज़।